हेलो फ्रेंड्स, तो आज के हम इस वीडियो में उत्तर प्रदेश में जितने भी एक्सप्रेसवे बन चुके हैं, जो बनने जा रहे हैं और जिन पर अभी भी निर्माण कार्य चल रहा है, उनके बारे में डिस्कस करेंगे कि उनकी लंबाई कितनी है, वो कितनी लेन के हैं, फोर लेन है या सिक्स लेन है। तो इस प्रकार से पहले दोस्तों हम शुरुआत में ये देख लेते हैं कि मुख्य रूप से कौन कौन से हाईवे हैं, उसके बाद में हम सभी के बारे में अलग से डिस्कस करते रहेंगे। तो दोस्तों देखो, ये आप देख रहे हो, ये आपका ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे है, ये आपका बन चुका है, कंप्लीट है। इसको यमुना एक्सप्रेसवे भी कहते हैं। ये आपका दिल्ली और आगरा के बीच में है, क्योंकि ये यमुना के किनारे है इसलिए इसको यमुना एक्सप्रेसवे कहा जाता था। ये कंप्लीट है, इस टाइम वर्किंग में है। इसके अलावा जो दूसरा एक्सप्रेसवे है, ये आपका आगरा से लखनऊ एक्सप्रेसवे है, जिसकी लंबाई 302 किलोमीटर है। ये भी कंप्लीटेड है, इस पर भी जो है कि ये भी जनता के लिए लोकार्पण इसका भी किया जा चुका है। इसके अलावा जो नए एक्सप्रेसवे जो इस टाइम जिन पर काम चल रहा है, जिनकी स्थान जिसको जो है कि फाउंडिंग स्टोन इनका किया जा चुका है, इसमें आता, आपका आता है bundelkhand Expressway, जिसको बुंदेलखंड रीजन, जो उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड रीजन है, उसमें किया गया है। इसके अलावा जो आपका है दूसरा आपका ये Purvanchal Expressway मुख्य है, जिसमें जो है कि अभी इस पर भी काम चल रहा है। इसके अलावा एक आपका बीच में यहाँ से Ganga expressway भी होगा। तो दोस्तों इन सभी के बारे में हमको अलग अलग तरीके से डिस्कस करना है। चलिए तो दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड में हम इनकी सभी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपका ये है प्रयागराज टू आपका मेरठ, तो ये आपका Ganga expressway है। तो ये Ganga expressway है, इसकी अभी जो है कि फाउंडिंग, इसकी सिर्फ प्रोजेक्ट तैयार किया गया है, यानी कि इसकी रिपोर्ट तैयार कर ली गई है कि इसको जो है क्लियर बनाया जाएगा। इस पर कोई काम नहीं शुरू हुआ हुआ है, न इसका कोई भी फाउंडिंग स्टोन रखा गया है। लेकिन ये आप देख सकते हो ये बहुत ही बड़ा एक्सप्रेसवे रहेगा यूपी के लिए, और ये भारत में सबसे सेकंड नंबर का एक्सप्रेसवे भी हो सकता है। और इसे माना जा रहा है कि इसको जो है कि 2024 तक कंप्लीट कर लिया जाएगा, 2024 तक इसको कंप्लीट किया जाएगा। उसकी जो इस पर अभी काम शुरू नहीं हुआ है। आप देख सकते हो मेरठ से इलाहाबाद, यहाँ पर 12 डिस्ट्रिक्ट हैं जिनके थ्रू ये जाएगा। आपका मेरठ, अमरोहा, बुलंदशहर, बदायूं, शाहजहाँपुर, फर्रुखाबाद, ये आते हुए ये प्रयाग प्रयागराज या इलाहाबाद तक आएगा, जिसमें ये 12 डिस्ट्रिक्ट वेस्टर्न और ईस्टर्न यूपी को पूरी तरह से ये जोड़ देगा। तो इसके बारे में फैक्ट्स के बारे में दोस्तों देखें तो, और मैं आपको ये भी बता दूं ये सिक्स लेन है, तो उसमें फैक्ट्स क्या हैं। देखो जो इसका जो शुरुआत पॉइंट है आपका मेरठ से है, और ये एंड पॉइंट है इसका एन एच टू पर होगा डिस्ट्रिक्ट प्रयागराज में। इसकी लंबाई आपकी ध्यान रखना है पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है। जो डिस्ट्रिक्ट मैंने बताई दी हैं, जो पहले ही बताए थे, उन्हीं सभी बारह डिस्ट्रिक्ट के नाम लिखे हुए हैं। यहाँ आप देख सकते हो ये जो है कि सिक्स लेन हाईवे है। सिक्स लेन यानी कि थ्री लेन उधर होंगी, थ्री लेन उधर होंगी। लेन का मतलब है एक साथ कितनी गाड़ियाँ एक तरफ से जा सकती हैं और दूसरी तरफ से वापस आ सकती हैं। तो तीन आपकी राइट साइड से गाड़ी जा सकती हैं और तीन गाड़ियाँ इससे राइट साइड से वापस आ सकती हैं। सिक्स लेन है।
और ये एक्सपेंडेबल अप टू 8 लेंस का क्या मतलब है, यानी कि इसको 8 लाइन तक जो है कि एक्सपेंड किया जा सकता है, यानी कि ये भविष्य में 8 लाइन का भी किया जा सकता है। इसकी जो चौड़ाई है वो 120 मीटर है और जो रोड सर्विस रोड है, इसमें एक सर्विस रोड दिया गया है जिसकी चौड़ाई 3.75 मीटर है। सर्विस रोड का मतलब ये माना जाता है कि एक साइड में, यानी कि जो मेन एक्सप्रेसवे से नीचे जहाँ पर आसपास के लोग, गांव के लोग उस हाईवे की साइड से चल सकें, इसलिए इसे सर्विस सर्विस रोड बोलते हैं। इसके अलावा जैसे कि नियर बाई विलेज हैं वो अच्छे से ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी ले सकें। तो ये आपकी यहाँ पे गंग, GangaExpressway के बारे में मुख्य बातें हो जाती हैं। इसके अलावा जो दूसरा आपका आता है ये आपका bundelkhand Expressway, इस पर भी दोस्तों काम शुरू हो चुका है। ये बुंदेलखंड रीजन में है और यहाँ पे आप देखेंगे डिफेंस कॉरिडोर की स्थापना भी जो कि की जा रही है। यहाँ पर डिफेंस की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी, इसी के महत्वपूर्ण के लिए इसको bundelkhand Expressway को भी नींव रखी गई थी। तो ये आप देख सकते हो, ये आपके यमुना एक्सप्रेसवे है, ये जो जुड़ा हुआ है मेनली आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे भी इसको लिंक कर दिया गया। लेकिन यहाँ ध्यान रखना ये 4 लेन है, ये आपका 4 लेन एक्सप्रेसवे है, ठीक है। तो इसके बारे में देखें, इसकी लंबाई के बारे में देखें, ये 4 लेन है, लंबाई आप देख सकते हो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं वो भी आपको देखना जरूरी है। और ये स्टार्ट कहाँ से होता है, ये स्टार्ट जो हो रहा है आपका झांसी प्रयागराज नेशनल हाईवे जो नंबर 35 है, डिस्ट्रिक्ट आपका चित्रकूट है। और इटावा में है जो आगरा आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे हम दोस्तों देखें तो ये आपको देख रहे हो, ये आपका चित्रकूट है। तो चित्रकूट में आप देख सकते हो जो चित्रकूट है, चित्रकूट में एन एच थर्टी फाइव है, यहाँ से शुरू हो रहा है। और ये यहाँ पे आप देख सकते हो आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे है, इटावा में जा कर के ये जो है कि अपना इसका एंड ख़त्म हो जाता है bundelkhand Expressway का। इसके अलावा इसमें डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं, डिस्ट्रिक्ट आप देख सकते हो, वही चित्रकूट, चित्रकूट इसका शुरुआत है, इटावा वाला बीच में, इसके बीच में बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया, ये आपके डिस्ट्रिक्ट हैं। और आप देख सकते हो इस पर कम प्रोग्रेस काम चल रहा है, बस सिर्फ सिक्सटीन परसेंट अभी इस पर काम हो पाया है इस एक्सप्रेसवे पर। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और इसमें आप देख सकते हो अब हम बताने वाले हैं आपको Purvanchal Expressway के बारे में, जिसकी लंबाई भी आपकी अच्छी खासी है, 300 किलोमीटर से ऊपर है। और ये आप देख सकते हो यहाँ आपका लखनऊ से आपका शुरू होगा और यहाँ पे आपका बिहार के बॉर्डर तक गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट में जाएगा। और ये आप देख सकते हो ये भी नेक्स्ट, यानी कि आपको पूरा यमुना एक्सप्रेसवे, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, उसके नेक्स्ट आगे जा सकते हो आपको Purvanchal Expressway से ईस्ट से वेस्ट यूपी में आप जो है कि बड़ी अच्छी से अच्छी आसानी से पहुंच सकते हो। ये आपका हो गया आपका bundelkhand Expressway. तो चलिए इसकी कुछ पॉइंट देख लेते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसकी शुरुआत कहाँ है, बिली गांव चांदसराय लखनऊ सुल्तानपुर रोड, जो कि एन एच सेवन थ्री वन है, जो एन एच हाईवे सात सौ इकतीस है, डिस्ट्रिक्ट लखनऊ से ये यहाँ से शुरू होता। एंड पॉइंट देखोगे तो ये आपका नेशनल हाईवे जो उन्नीस है और यूपी बिहार बॉर्डर से अठारह किलोमीटर पहले ही ये डिस्ट्रिक्ट गाजीपुर में ख़त्म हो जाता है। और इसकी टोटल लंबाई है तीन सौ चालीस किलोमीटर। आप इसकी लंबाई को ध्यान रखिएगा, तीन सौ चालीस किलोमीटर। और ये ये भी सिक्स लेन है, ध्यान रखिएगा, ये सिक्स लेन है, इस पर इस टाइम काम चल रहा है। ये आपकी प्रोजेक्ट की कॉस्ट है बाईस हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़। डिस्ट्रिक्ट आप देखो लखनऊ इसका शुरुआती डिस्ट्रिक्ट है, गाजीपुर आपका एंड का डिस्ट्रिक्ट है। बीच में आपके पड़ते हैं बाराबांकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अम्बेडकर नगर, आजमगढ़। तो ये आपके ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाते हैं सभी Purvanchal Expressway के। इसके अलावा आपका दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे, ये भी दोस्तों इस पर जो है कि काम चल रहा है इस टाइम। आप इसको देखोगे, इसको बारह मई दो हज़ार सोलह, इस पर बहुत काम अभी तक चल चुका है। ये जो है कि एन एच चौबीस, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। ये जो कि पहला ऐसा जो है कि एक्सप्रेस वे है जिस पर जो है कि फोर्टीन लेन को ही इसको बनाने का काम किया जा रहा है। यानी कि इस पर कई बार क्या हुआ है कि चौदह लेन भी इसको बनाने की कोशिश की गई है। यानी कहीं आप देखोगे इसको चार भागों में बांटा है तो कहीं चौदह लेन में बना है, कहीं आपका एट लेन है, कहीं सिक्स लेन है, क्योंकि बहुत सारे हाईवे हैं यहाँ पे। इसको एन एच ट्वेंटी फोर से ऊपर होके जो है कि बनाया गया है। इसका जो है कि इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मई दो हज़ार आठ में किया था। और आप जैसा कि अभी नेक्स्ट स्लाइड में देखोगे कि इस पर फोर्टीन लेन क्यों बनाया गया है। और इसके अलावा ये पहला ऐसा एक्सप्रेसवे है, आपको इसमें ध्यान रखना है कि इस पर जो है कि साइकिल ट्रैक का भी निर्माण किया गया है। आप इस पर डायग्राम में देख सकते हो यहाँ पर कि यहाँ से आप देख सकते हो इसके फोर फेज हैं, सराय काले खां से यूपी गेट तक। ये आपका ये दिख रहा है, ये आपका यूपी का बॉर्डर है। इसके अलावा यूपी गेट से दासना के लिए दूसरा इसका फेज है, जहाँ पे इसको यहीं पे इसको फोर्टी लेन किया गया है, क्योंकि यहाँ पे एन एच ट्वेंटी फोर है। एन एच ट्वेंटी फोर है तो फोर लेन तो इसी का हो जाते हैं। इसके अलावा फिर इसको साइड से बनाया गया है, इसी इसी वजह से इसके जो है कि फोर्टी लेन यहाँ पे हाईवे हो गया। कई बार इसको ऊपर से निकाला गया है, ऊपर हाई एक हाईवे के ऊपर दूसरा हाईवे निकाला गया, तब जाके इसके फोर्टी लेन हुआ है। इसके अलावा तुम देख सकते हो फिर यहाँ से ये दासना से ये मेरठ के लिए है, ये आपके फिर से आपका सिक्स लेन हो जाता है। तो ये आपका देख सकते हो ये वेस्टर्न यूपी में इस प्रकार से इसको बनाया गया है। इसके अलावा ये आपका यमुना एक्सप्रेसवे है, ये ये बन के तैयार है। इसकी लंबाई आपकी एक सौ पैंसठ है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इसको अगस्त दो हज़ार बारह में आम जनता के लिए खोल दिया गया था। ये सिक्स लेन वाली इस एक्सप्रेसवे का निर्माण बिल्ट ऑपरेट एंड ट्रांसफ़र परियोजना, इसका क्या मतलब है, बिल्ट ऑपरेट एंड बनाओ उसको चलाओ, इसके बाद इस जो है कि एक्सप्रेस को ट्रांसफ़र कर दो। यानी पहले इसको जेपी ग्रुप ने बनाया, उसके बाद इस पर काम किया, यानी कि इसके टोल को खुद ने वसूला, इसके बाद इसको फाइनल में जो है कि बाहर यूपी सरकार को इसको ट्रांसफ़र कर दिया। ये आप देख सकते हो ये जो चार ज़िले हैं, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा एवं आगरा जिलों से होकर ये गुजरता है।
इसके अलावा इस पर जो है कि 2015 में इंडियन एयरफोर्स ने मिराज 2000 की लैंडिंग कराई थी, क्योंकि यदि आपको कोई भी देश में इमरजेंसी आ जाती है वॉर के टाइम जो है कि उनके लड़ाकू विमानों के बेस जो है कि नष्ट कर दिए जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में इन विमानों को इन एक्सप्रेस पर भी लैंड कराया जा सकता है। इसके अलावा आपका आगरा लखनऊ एक्सप्रेस है, ये भी जो कि कंप्लीट हो चुका है। इसकी लंबाई 302 किलोमीटर है। इसको जो है 2016 में तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने इसका उद्घाटन किया था। और ये आप देखोगे ये आगरा और लखनऊ के बीच में, तो ये आपका आगरा लखनऊ के बीच में जो डिस्ट्रिक्ट पड़ते हैं शिकोहाबाद, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कानपुर, उन्नाव, हरदोई आदि नगरों को ये यहाँ से निकलता है। इसके अलावा इस पर भी जो है कि 2016 में लड़ाकू विमान मिराज की जो है कि लैंडिंग कराई गई थी। ये भी इसका उद्देश्य भी यही है। इस राजमार्ग पर साढ़े तीन किलोमीटर की हवाई पट्टी भी तैयार करके रखी हुई है। इसके अलावा ये अपर गंगा कैनाल एक्सप्रेस वे है। अपर गंगा कैनाल मतलब आप देख सकते हो कि गंगा जब वहाँ पे सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट से हरिद्वार से निकलती है, दिल्ली के बीच में आती है, वहाँ जो गंगा एक कैनाल है, इसको हिंडौन कैनाल भी बोलते हैं, हिंडौन, तो इसको हिंडौन हाईवे भी कहा जाता है। तो इसी चक्कर इसी के कारण इसको इसे आठ लिंक वाले राजमार्ग से पाँच लिंक एक्सप्रेस का भी जोड़ना है। इस एक्सप्रेस की कुल लंबाई आपकी 216 किलोमीटर है। इसको भी दो भागों में विभाजित किया गया है। इसमें एक सौ चौरानवे किलोमीटर का एक्सप्रेस वे और पैंसठ किलोमीटर का जो है कि एक्सप्रेस वे भी शामिल है। इसको जो है कि राज्य सरकार ने गाजियाबाद के समीप जो ईस्टर्न पेरिफेरल है उससे भी जोड़ने के बारे में चर्चा की है। तो धन्यवाद दोस्तों, ये आपकी वीडियो यहीं पर ख़त्म हो जाती है। यदि आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो और नेक्स्ट वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। धन्यवाद।